Good morning children and dear parents. आज हम लोग एलकेजी के क्लास में हिंदी कहानी सुनेंगे। तो बच्चों, मिस आज आप लोगों को एक कहानी सुनाएंगी जिसका नाम है असली पढ़ाई। तो बच्चों, हमारी कहानी का क्या नाम है? असली पढ़ाई। टिंकू और रिंकी दोनों जुड़वा भाई बहन थे। वे दोनों एक ही स्कूल में पढ़ते थे और एक ही क्लास में पढ़ते थे। वे दोनों पढ़ने में बहुत अच्छे थे, लेकिन टिंकू रिंकी से ज़्यादा नंबर लाया करता था। इस बार दोनों ने अपने पापा से साइकिल लेने के लिए ज़िद की, तो पापा ने भी उनके सामने एक शर्त रख दी। पापा ने कहा कि मेरे पास एक ही साइकिल लेने के लिए पैसे हैं, तो तुम दोनों में से क्लास में जो टॉप करेगा ये साइकिल उसे मिलेगी। दोनों बच्चों ने पापा की बातें सुनकर चले गए और पढ़ाई में जुट गए। टिंकू कुछ ज़्यादा ही स्मार्ट था। उसे पता था कि नंबर्स कैसे लाने हैं। वो सिर्फ उतना ही पढ़ता था जितना परीक्षा में आने वाला है। और इधर रिंकी को पढ़ाई का बहुत शौक था। वो पूरी की पूरी किताबें पढ़ा करती थी। एक दिन टिंकू रिंकी के पास आकर कहता है, देखना साइकिल तो मुझे ही मिलेगी, तुम जो इतना पढ़ रही हो ये सब बेकार है, ये सब परीक्षा में नहीं आने वाला। तब रिंकी ने टिंकू से पूछा, तुम तुम्हें कैसे पता? टिंकू ने कहा, ये देखो, पिछले तीन साल के क्वेश्चन पेपर्स दिए हैं मेरे ट्यूशन वाले सर ने मुझे। इन इनमें से ही क्वेश्चंस रिपीट होते हैं और परीक्षा में आते हैं। तब रिंकी ने टिंकू से कहा, ठीक है, लेकिन मुझे नहीं लेना कोई शॉर्टकट। तुम मुझे तंग मत करो और मुझे पढ़ने दो। दोनों बच्चों ने अपने ढंग से अपनी अपनी पढ़ाई की और परीक्षा दी। कुछ दिनों बाद रिजल्ट आया और वैसा ही हुआ जैसा होते आया था। टिंकू ने अपने क्लास में टॉप किया और रिंकी सेकंड आई।
टिंकू बहुत खुश हुआ और बोला, हुर्रे, अब साइकिल मुझे मिलेगी। टिंकू और रिंकी बहुत खुश हुए, दोनों घर गए। टिंकू को साइकिल मिल गई। मम्मी ने कहा, ये लो, लेकिन ध्यान से, ये साइकिल तुम दोनों की है, रिंकी को भी चलाने देना। लेकिन टिंकू अब कहाँ किसी की सुनने वाला। उसने साइकिल उठाई और निकल पड़ा। उसी दिन शाम को टिंकू और रिंकी के रिजल्ट अच्छे आने पर पूरा परिवार बाहर खाना खाने गया। खाना खाने के बाद वो लोग जब होटल से बाहर निकल रहे थे, तभी अचानक उनके सामने कुछ लोग आ गए और कहने लगे, हम लोग जीवन साइकिल का प्रमोशन कर रहे हैं, तो बच्चों को इन सवालों के जवाब देने पर उन्हें इनाम में साइकिल मिलेगी, जीवन की टॉप मॉडल साइकिल मिलेगी और उनके साथ कुछ गिफ्ट्स भी मिलेंगे, जिनमें बैग और बॉटल्स भी थे। तो दोनों बच्चों ने भाग क्विज में भाग लिया। सारे प्रश्न उनके क्लास, उनके बुक्स में से ही थे। तब रिंकी को उन सारे सवालों के जवाब पता थे, इसलिए रिंकी ने झट से उन्हें हल कर दिया। और टिंकू इधर उन सारे सवालों को देखकर परेशान हो गया, क्योंकि वो सारे सवाल बुक्स में से थे, क्वेश्चन पेपर से बिल्कुल अलग। तब टिंकू ने सोचा, बहुत सोचा कि कैसे हल करूं, लेकिन उसने बुक्स नहीं पढ़ी थी। वो उन सवालों को हल नहीं कर पाया और वो पेपर उसने वापस कर दिया। अब उन पेपर्स को देखा गया। अब विनर्स का नाम घोषित हुआ। उन्होंने बोला, सौ प्रतिशत सही जवाब देने वाले का नाम है रिंकी। तो रिंकी बहुत खुश हुई और इनाम में उसे जीवन की टॉप मॉडल साइकिल मिली और उसके साथ कुछ गिफ्ट्स भी मिले। और टिंकू को मिली एक सीख।
टिंकू को अब समझ में आ गया था कि सिर्फ परीक्षा देने के लिए ही नहीं पढ़ना चाहिए, सिर्फ नंबर्स लाने के लिए ही नहीं पढ़ना चाहिए, बल्कि नॉलेज के लिए भी पढ़ना चाहिए। टिंकू अब अच्छे से समझ गया था कि जब भी पढ़ना हो तो एग्ज़ाम्स के लिए हमें नहीं पढ़ना चाहिए, नॉलेज के लिए पढ़ना चाहिए। तो बच्चों, इससे आप लोगों को इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है बच्चों? जी हाँ, और सबसे पहले बच्चों, ये कहानी आप लोगों को कैसी लगी? अच्छी लगी ना? तो इस कहानी से आप लोगों को क्या शिक्षा मिलती है बच्चों? इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हमें अच्छे से अपनी पढ़ाई पूरी करनी चाहिए। सिर्फ परीक्षा देने के लिए हमें नहीं पढ़ना चाहिए, बल्कि ज्ञान के लिए पढ़ना चाहिए। धन्यवाद।